दोस्तों हाइडोलिक प्रेस से आर्मी के हेलमेट वा पुलिस के हेलमेट को दबा कर ये पता करते हैं कि आर्मी का हेलमेट ज़्यादा मजबूत होता है या फिर पुलिस का हेलमेट सबसे पहले तो हम पुलिस के हेलमेट को हाइडोलिक प्रेस से दबा कर देखते हैं और जैसे जैसे हाइडोलिक प्रेस का वजन उस पुलिस के हेलमेट पर पड़ता है तो लगबग 1800 किलो वजन पड़ने के बाद वा पुलिस का हेलमेट तूट जाता है लेकिन क्या आर्मी के हेलमेट को हाइडोलिक प्रेस दबा पाएगी उससे पहले आप लाइक वा सबस्क्र कर दीजिए तो आर्मी के हेलमेट को हाइडोलिक प्रेस से दबाया जाता है और जिसे ही हाइडोलिक प्रेस का वजन उस आर्मी के हेलमेट पर पड़ता है तो लगबग 1900 किलो वजन पड़ने के बाद आर्मी का हेलमेट भी तूट जाता है